स्वामी जी, मंचपरासीन आदरनिय डॉक्टर वेद परताब वैदिक जी, मेरे बड़े भाई सरीखे श्री देविंद्र शर्मा जी, अजय भाई, मेरे बड़े भाई सरीखे श्री ओपी श्रिवास्तव जी, श्रीमति रेनु श्रिवास्तव जी, अन्ने सभी संभालनिय अत ती गणड़, स्वामी जी का जैसा निर्देश है, मैं आपसे पंद्रे मिनट में कुछ बातें कहना चाहता हूं, कुछ बिंदु आपके बीच में रखना चाहता हूं, स्वदेशी से स्वावलंबी भारत, ये बात हमें आजादी के साट साल के बाद कहने की क्या जरूरत है, क सेमिनार, सिंपोजियम्स किया करते थे, स्वदेशी से स्वावलंबी भारत, 1905 से 1911 तक, सेकड़ों बार उन्होंने इस विशे पर परिचर्चा आयोजित की हुए, इसी तरह से 1905 से 1911 के बीच में, लाला लाजपत्राय स्वदेशी से स्वावलंबी भारत की बात किया करते थे, इसी तरह से कलकत्ता के और पूरे बंगाल और भारत के बहुत बड़े करैंतवीर अर्विंदो घोश, स्वदेशी से स्वावलंबी भारत की बात किया करते थे, हमारे देश के आजादी के बहुत बड़े नायक महत्मा गांदी, आजादी के पूरे समय में, मालने आज आजादी के आंदुलन के पूरे समय में स्वदेशी से स्वावलंबी भारत की बात किया करते थे तो स्वदेशी से स्वावलंबी भारत की बात करने वाले आजादी के पहले के नेता थे अब आजादी के साथ साल के बाद हमको स्वदेशी से स्वावलंबी भारत की बात क्यों करनी पड़ रही है क्या हमारी मजबूरी है क्या हमारी तकलीफ है हमारा दुख क्या है हमारा दर्द क्या है हमारी पीड़ा क्या है क्यों हमें यही बात कहनी पढ़ रही है जो कभी गांदी जी को कहनी पढ़ी लाला लाच्बतराय को कहनी पढ़ी विपिन चंदरपाल को कहनी पढ़ी लोकमान निटिलक को कहनी पढ़ी वही बात आज क्यों कहनी पढ़ रही है अब तो आजादी आ गई है अब तो अंग्रेज चले गए है अब तो इस्ट इंडिया कमपनी भी नहीं है इस देश में तब तो हम अंग्रेजों के गुलाम थे इस लिए हम स्वदेशी की बात करते थे अब आज़ादी के साथ साल के बाद फिर स्वदेशी की बात क्यों करनी पड़ रही है ये एक गंभीर प्रश्न है और वो प्रश्न में आपके सामने खोलना चाहता हूँ बात ऐसी है कि हमारे देश में 15 अगस्त 1947 को सत्ता हस्तांतरित तो हो गई आजादी नहीं आई स्वतंतरिता नहीं आई इस देश में 15 अगस्त 1947 को गोरे अंग्रेजों से काले अंग्रेजों को सत्ता का हस्तांतरन हो गया स्वतंतरता नहीं आई आजादी नहीं आई क्योंकि स्वतंतरता का मतलब है अपने तंतर में जीना आजादी का मतलब है अपनी व्यवस्ताओं में जीना स्वदेश माने अपने देश की व्यवस्थाओं में जीना अपने तंत्र की व्यवस्थाओं में जीना तब हम सोतंत्रता की बात कर सकते हैं लेकिन आजादी के साथ साल के बाद तो एक भी तंत्र ऐसा बना नहीं इस देश में जो अपना हो जिस संसत से कानून पारित होते हैं वो संसत अंग्रेजों की बनाई हुई है वो अपनी कहा है ये गोल गुंबद जो शून जैसा है ये तो अंग्रेजों का बनाया हुआ धाचा है 1927 में जिसको मात्मा गांदी ने बहुत कड़े शब्दों में कहा था कि बम लगा के उड़ा दो इसको गांदी जी के शब्द है ये संसत को उड़ा दो राश्ट्रबती भवन को उड़ा दो क्योंकि वो वह सराय का घर हुआ करता था गुलामी का प्रतीक है तो गांदी जी से किसी ने कहा कि बापू आप तो अहिंसा वाले आदमी है और आप कह रहे हैं इसको उड़ा दो तो उनका गुलामी के प्रतीकों को समाल कर नहीं रखा जाता कोई देश दुनिया में ऐसा नहीं है जो अपनी गुलामी के दौर के प्रतीकों को साज कर समार कर धो कर और पौँच कर रखता है हमने रखा Social जिसको इंग्लेंड में West Minister System कहा जाता है उसको हमने दुर्भागे से Parliamentary Democratic System कहना शुरू कर दिया जो कहीं से भी Parliamentary नहीं है और कहीं भी Democratic में आजादी आई नहीं है स्वतंत्रता मिली नहीं बस इतनी ही स्वतंत्रता और आजादी है जो मैं आपसे कह रहा था कि पहले गोरे अंग्रेजों का साशन चलता था अब काले अंग्रेजों का साशन चलता है व्यवस्थाएं सब की सब वही हैं कानून सब के सब वही हैं नीतियां सबकी सब वही है सबकुछ अंग्रेजों के जमाने का आज भी चल रहा है इस देश में इसलिए हमको आज भारत स्वाविमान की तरफ से स्वदेशी की बात फिर करनी पड़ रही है क्योंकि सबकुछ अधूरा है 15 अगस्त 1947 के बाद मैं आपको बहुत दुख के साथ एक बताना चाहता हूँ अंग्रेजों ने भारत को गुलाम बनाया और भारत जैसे पचास देशों को गुलाम बनाया उन मेंसे कुछ देश हैं जैसे कनाड़ा है, औस्ट्रेलिया है, निउजिलेंड है ये एक गुरूप के देश हैं, भारत है, पाकिस्तान है, बंगला देश है ये दूसरे गुरूप के देश है, मारिशष है, श्री लंका, ये तीसरे गुरूप के देश है ये grouping किस तरह की है अंग्रेजों ने तीन तरह के देश गुलाम बना के रखे थे एक देश को अंग्रेज कहा करते थे self-governing colonies self-governing colonies में ये था कनाडा, आस्टेलिया, न्यूजिलेंड ये अंग्रेजों का गुलाम था लेकिन इनकी category थी self-governing colonies माने वो देश कुछ-कुछ अपने हिद के कानून खुद भी बना सकते थे लेकिन ज़्यादा कानून अंग्रेज बनाते थे दूसरे ग्रूप में श्री लंका, मौरिशोस जैसे देश थे जिनको crown colonies कहा जाता था उस जमाने में crown colonies में श्री लंका था, मौरिशोस था, ये सूरी नाम वगएरा ये देश थे और तीसरा था depending colonies उनमें भारत, पाकिस्तान वगएरा वगएरा थे depending colonies सबसे खराब गुलामी का धाचा था सबसे खराब गुलामी का उसमें क्या होता था कि आपको अपने हातों, अपने देश के लिए अपनी व्यवस्थाओं के लिए कुछ भी करने का अधिकार ही नहीं है सब कुछ अंग्रेजों के पास है, आप तो उनके पूरे डिपेंडेंट है तो वो हम डिपेंडेंट अंग्रेजों के हो गए क्योंकि हमारे यह गुलामी आ गई और वो हमारी कुछ छोटी मोटी गलतियों से आ गई इस्ट इंडिया कंपनी हां व्यापार करने के लिए गुस गई एक राजा था जहांगीर उसने आगा न देखा न पीछा लाइसेंस दे दिया व्यापार करने का जैसे आजकल हमारे नेता विदेशी कंपनियों को व्यापार करने के लाइसेंस दे देते हैं थोड़े से पूझी के लालच में कि विदेशी पूंजी आएगी थोड़ी विदेशी पूंजी आएगी इन मुर्ख नेताओं को ये नहीं मालूम है कि बाहर के बोतल के दिये हुए खून से कोई मरीज जिन्वा नहीं बचता अगर किसी व्यक्ति का खून बनना बंद हो जाए अगर किसी देश में पूंजी का उत्पादन होना बंद हो जाए तो बाहर की पूंजी लाकर किसी देश का विकास नहीं हो सकता जैसे किसी मरीज के शरीर में खून बनना बंद हो जाए तो बोतल का खून चड़ाकर कितने दिन जिन्दा रखेंगे आप उस मरीज को आखिर उसको आज नहीं तो कल अपना खून बनाना ही पड़ेगा तब ही वो जिन्दा रहेगा वैसे ही पूझी की जरूरत है तो पूझी उत्पादन का तरीका बढ़ाना पड़ेगा बनाना पड़ेगा न कि ये कि हम भीक मांगे हमेशा पूझी लाएंगे तो विदेशी पूझी पर आधारित ये देश बनाने के चकर में सारे धरवाजे खोल दिये आज़ादी मिलने के 50 साल भी पूरे नहीं हुए सारे धरवाजे फिर खुल गए फिर से विदेशी कमपनियों का स्वागत है globalization है, liberalization है, privatization है हजारों हजारों कमपनियों को गुलाया जा रहा है हर एक छेत्र में उनको व्यापार करने का license दिया जा रहा है जिन जिन छेत्रों में हम व्यापार करते थे अच्छा वहाँ भी उनको गुलाया जा रहा है पानी बेचने के लिए विदेशी कमपनिया आ गई आलू का चिप्स बेचने के लिए आ गई टमाटर की चटनी बेचने के लिए आ गई आम का अचार बेचने के लिए विदेशी कमपनिया आ गई उडेशी कमपनीों के लिए भी लाइसेंस दिये जा रहे हैं और उनको भी यहां बुला जा रहा है जिनको बुलाने को दुनिया का कोई देश तैयार नहीं है उनको भारत सरकारें दरवाजा खोल के बुला रहे हैं आईए हमारे हैं जो करना है करिए बस थोड़ा सा हमको पूझी निवेश की जो जरूरत है उसमें पूर्ती होती रहे थोड़ा टेक्स मिलता रहे और नेताओं को वाइंडिंग अप चार्जिस मिलते रहे रिश्वत मिलती रहे, घूस मिलती रहे हर विदेशी कमपनी के लिए दरवाजा खुला है, ऐसा लगता है कि भारत कोई खेराती धरमशाला हो गया है, जिसमें हर एक के लिए दरवाजा खुला है सब को बुलने आने की खुली चूट अभी थोड़े दिन पहले हम जिनको भगा रहे थे भारत छोड़ो अब उनको बुला रहे हैं, वापस आओ 1942 में महात्मा गांदी का नारा था इस देश में क्रांतिकारियों का नारा था कुट इंडिया, छोड़ो भारत अब हमारे देश के प्रधान मंत्री और मुक्ष मंत्रियों का नारा है निट इंडिया, वापस आओ कि एनाईटी फिर जुड़ जाओ हमारे देश से तो इतनी बेशर्म हमारे देश में नेतागिरी आई है क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि ये गोरे अंग्रेजों की जगे काले अंग्रेजों ने ले ली है दिल दिमाग उनका वैसे ही चलता है जैसे अंग्रेजों का चलता था आज हमारा देश दुरभागि से पूरा का पूरा खत्रे में है क्योंकि ऐसे नेता देश में कुरसी पर काबिज है जो हर छेत्र में विदेशी कमपनियों को बुला रहे है उन्होंने इतिहास से सबक नहीं सीखा है कि एक गलती जहांगीर ने की थी जिसकी सजा पूरे देश ने 200 साल भुगती थी अब लग रहा है कि जहांगीर ही जहांगीर पैदा हो गए है मुझे तो कई बार ये व्यंग में कहने को मन करता है जहांगीर मरा नहीं है उसी की आत्मा हमारे देश के नेताओं में प्रवेश कर गई है जो देखो विदेशी कमपनी को लाने के लिए विदेश जा रहा है लाल कालिन विछा कर उनका स्वागत कर रहा है हमारा देश ऐसा हो गया अब विदेशी कमपनियां घुज गई हजारों हजारों की संख्या में गुज गई इन कमपनियों ने जिन्दगी के हर छेतर पर कबजा कर लिया सवेरे आप सोकर उठें तो आपका टूथपेस बातरूम में जाएं तो शेविंग किट्स फिर नहाएं तो उसके बाद साबून फिर कपड़ा धोएं तो उसके साबून फिर बाहर निकलें तो कपड़े पहने जूते पहने चपल पहने क्रीम पाउडर लिपिस्टिक इस्तेमाल करें सब कुछ विदेशी सवेरे सशामत रात को सोने जाएं तो मच्छर भगाने वाली अगरवत्ती भी विदेशी और जिस मच्छर दानी में सोएं वो मच्छर दानी विदेशी जिस बिस्टर पे सोएं उसका गद्दा विदेशी गद्दे के ऊपर चादर विदेशी सब कुछ विदेशी हो गया पचास साल पहले तक इस देश में स्वदेशी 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 मंत्र हुआ करता था आज इस देश के नेताओं ने विदेशी विदेशी सब बना दिया तो आज़ादी के 60-62 साल में हर छेतर में विदेशी करन जब हो रहा हो तब स्वावलंबन की बात करनी ही पड़ेगी और आजादी के साथ बासट सालों में जब हर छेतर में परावलंबन बढ़ रहा हो तो हमें फिर स्वावलंबन की बात करनी ही पड़ेगी इसलिए स्वावलंबन की बात आज हमें करनी पड़ रही मैं आपको एक बहुत खराब बात कहना चाहता हूँ लेकिन वो आपको जानना जरूरी है एक सच के रूप में हमारे देश में आज़ादी जब आने के लिए आंदोलन चल रहा था संगर्श चल रहा था तो नेताओं के दो वर्ग थे एक वर्ग था नेताओं का जो ये कहता था संपून आज़ादी चाहिए और अपनी शर्तों पर चाहिए क्योंकि कोई भी देश दूसरे देश को गुलाम बनाए ये उसके सम्मेदानी का धिकार का हनन है किसी भी देश को गुलाम बनाना किसी भी सब्विता में किसी भी संस्कृती में किसी भी समय में पर्मिसिबल नहीं है उसकी अनुमती नहीं है तो एक वर्ग था देश में नेताओं का जिन में लालला आचपतराय, विपिन चंदरपाल, लोकमानिबाल, गंगादर, तिलक, अर्विंदो घोष, भगत सिंग, उदम सिंग, चंदरशेकर आज़ाद, सुभाष चंदरबोस, आशवाकुला, रामपरसाद, बिस्मिल ये सब करांटिकारियों की एक लंबी सूची है, जो ये मानते थे कि आज़ादी चाहिए, स्वतंतरता चाहिए, और हमारी शर्तों पर चाहिए, अंग्रेजों की शर्तों पर ने, लेकिन इसी देश में एक दूसरा वर्ग था नेताओं का, जो ये कहता था कि ना आज़ाद एक खराब शब्द है, कोलिशन बन जाए अंग्रेजों के साथ, गवर्मेंट हो जाए हमारी, एक नेताओं का वर्ग ऐसा भी था, जिसके नेता थे पंडित मोतिलाल नहरू, जिसके नेता थे फिरोशाह मेता, जिसके नेता थे सुरिननाग बिनर जी, जिसके नेता थे सुर रधान मंत्री रहे, ये उसके नीचे मंत्री रहे, बस देश मैं चलतार रहया आज़ाधी की कायम क्या मतलब, स्वतनितरा का क्या मतलब, तो एक वर्ग था ऐसे नेताओं का, जो अंग्रे-जों से गड़ड करके सरकार मनाना चाहता था, और एक वर्ग था ऐसे नेताओं का जो समपूर आजादी है और स्वतंतरता लाना चाहता था दुरुभाग क्या हुआ जब ये देश आजाद हुआ तो जिस नेता के हात में ये कमान गई या जिन नेताओं के समूरों के हात में देश की आजादी की कमान गई वो वही थे जो अंग्रेजों के साथ मिलकर किसी तरह देश में सत्ता और गड़ जोड करना चाहते थे तो मानसिकता अंग्रेज ये तवाली थी तो आज़ादी मिलते ही उन्होंने देश में वो कुछ भी नहीं किया जो होना चाहिए था आज़ादी के तुरंद बाद हमारी भाषा विदेशी हो गई क्योंकि हम गुलाम थे आज़ादी आई तो भाषा स्वदेशी होनी चाहिए वो नहीं हो पाई हमारी भूशा विदेशी हो गई थी जो आज़ादी के पहले थी हमारी भूशा स्वदेशी होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई हमारा भोजन विदेशी हो गया था अंग्रेजों के समय में अंग्रेजों के बाद हमारा भोजन स्वदेशी होना चाहिए था वो नहीं हो पाया हमारा भजन विदेशी हो गया था आयुर्वेद आधारे वो पूरी पूरी अंग्रेजियत आधारे तेलो पेथी में चला गया माने आज़ादी के बाद बदला कुछ नहीं न भाशा न भोजन न भूशा न बेशज न भजन कुछ नहीं बदला बदला क्या एक ही चीज बदली मौंट बेटेन की जगे पंडि जवरलाल नहरू माउंट बेटेन की जगे उनके मंत्री मंदल के एक्स वाई जड और कुछ नहीं बदला इस देश में सब का सब वैसे का वैसा ही रहा हमारे देश में सम्मिधान सभा बनाई गई सम्मिधान सभा में बारवर बहस हुई भाषा के सवाल पर लेकिन उस मामले को पीछे अटका हल लटकाया गया बारवर बहस हुई कि अंग्रेजों का कोई प्रतीक हमें नहीं रखना है इस देश में उसको ऐसे ही लटका के छोड़ दिया गया सारी की सारी सम्मिधान सभा की बहस बेकार हो गई जब 1935 के Government of India Act को भारत का सम्मिधान बना दिया हमारे देश के लोगों ने बहुत दुख और अफसोस होता है Government of India Act अंग्रेजों ने बनाया था भारत को 1000 साल गुलाम बनाकर भारत पर साशन करने के लिए वो हमारे देश का सम्मिधान बन गया Government of India Act का कॉमा फुल स्टॉप और भारत के सम्मिधान का कॉमा फुल स्टॉप आप मिला लीजे कोई अंतर नहीं है उसमें और जब ये बात उठी तो ये कहा गया बही जल्दी है जल्दी है इतनी जल्दी में भारत का नया सम्मिधान नहीं बन सकता तो थोड़ा Government of India Act ले लिया फिर अमरीका के सम्मिधान से कनड़ा के सम्मिधान से ब्रिटेन के सम्मिधान से यहां से वहां से वो कटिंग पेस्टिंग होती है न जैसे PhDs किये जाते हैं न हमारे देश में दस किताबें एक ट्ठी कर ली फिर उसमें से एक ग्यारे छप गई वैसे ही दुनिया बर की दस किताबें एक ट्ठी हो गई एक ग्यारे हमारी बन गई भारत का सम्मिधान जिसका सबसे बड़ा जूट है वो वाक्य जिसमें कहा गया है हम भारत के लोग इस सम्मिधान को आत्मार्पित करते कब किया था कोई बता दे मुझे भारत के लोगों ने उसको आत्मार्पित सम्मिधान सबा के कुछ नेताओं ने उसको आत्मार्पित कर लिया तो भारत के लोगों ने आत्मार्पित कर लिया ये कैसे कह सकते हैं कभी रिफरेंडम कराके देख ले इस देश में कब किया था हमने आत्मार पितु सम्मेदान कानून अंग्रेजों ने बनाए 34,735 इंदुस्तान को गुलाम बनाने के लिए सारे के सारे कानून बिना कॉमा फुलिस टॉप के आज भी चल रहे हैं इंडियन पुलिस एक्ट अंग्रेजों का बनाया हुआ इंडियन सिविल सर्विसे एक्ट अंग्रेजों का बनाया हुआ इंडियन पीनल कोड अंग्रेजों का बनाया हुआ क्रिमिल प्रोसीजर कोड अंग्रेजों का बनाया हुआ Civil Procedure Code अंग्रेजों का बना हुआ और तो और Indian Evidence Act अंग्रेजों का बना हुआ Indian Citizenship Act हम भारत के नागरिक हैं नहीं यह भी अंग्रेज तै करके गए हैं उस कानून के आधार पर हम भारत की नागरिक ता पाते हैं या नागरिक हो पाते हैं कानून वैसे ही है भाशा वैसी है सिक्षा पूरी की पूरी जो अंग्रेज छोड़ कर गए थे वही की वही है स्वास्त व्यवस्था चिकित्सा व्यवस्था जो अंग्रेज छोड़ कर गए थे वही की वही है हमारे देश की एक भी व्यवस्था नहीं बदली है सिवाए एक नाम बदलने के कि जहां पहले माउंट बिटन का नाम होता था करजन का नाम होता था लिलिदको का नाम होता था वोरेन एस्रिंस का नाम था कलाइब का नाम था वहाँ पर अब हमारे हिंदुस्तान के कुछ देशी नाम आ गए है व्यवस्ता सब की सब वही है और तो और मैं आपको एक शर्म की बात बता रहा हूँ आजादी मिलने के पचास साल बात तक हिंदुस्तान की संसद में बजट शाम को पेस होता था शाम को पांच बज़े आजादी मिलने के पचास साल बात था क्यों? जब हमारी संसद में शाम के 5 बजते हैं तो लंडन की संसद में सबेरे के 11.30 बजते हैं बिटिश संसद में सबेरे 11.30 बजे किसी को सुनना हो बजट तो अंग्रेज सुन सके इसके लिए आजादी मिलने के 50 साल बात तक सन 1997 तक बजट शाम को पाँच बज़े आता रहा इतनी गुलामी में ये देश रहा है इतनी गुलामी अंग्रेजों ने बंदे मातरम को बेन कर दिया था हमारे देश में आज़ादी मिलने के पचास साल बाद तक हमारे देश की संसत में बंदे मातरम नहीं गाया जा सका है सब्ता का हस्तान तरण हो गया गोरे अंग्रेज चले गए काले अंग्रेज आ गए जेश वैसे ही चल रहा है विवस्ता वैसे ही चल रही है इसलिए ना किसानों की हालत सुधरती है ना मजदूरों की हालत सुधरतی ہے تمा गरीबों की हाले सुधरती है ना मजलूमों की हाले सुधरती है कैंकि ये व्यवस्था जो आज चल रही है ये तो अंग्रेज्जों ने बनाई थी लूट के लिए खसोट के लिए बरबादी के लिए आज़ादी मिलने के बाद अगर व्यवस्था वही चलेगी और आप ये कहो लूट ना हो तब तो ये होने वाला नहीं है लूट तो इस व्यवस्था का मुख्यादार है पहले अंग्रेज लूटते थे अब हमारे ही काले अंग्रेज लूटते हैं इस देश को पहले अंग्रेज लूटते थे इस देश को और आखों करोडों रुपिया लंदन लेके जाते थे एक अंग्रेज का जानकरी देके मैं खतम कर रहा हूं। रॉबर्ट कलाइब नाम का एक अंग्रेज था, हिंदुस्तान आया, बंगाल का राजा बन गया, गवर्नर हो गया, लूटना शुरू किया, उसने कलकता नाम के शहर को 7-8 साल लूटा, लूटने के बाद सारा माल लेके लंदन गया, ब्रिटिश पार्लिमेंट में उसकी शिक हो गए, और उसे पूछने लगे, वई तुमने क्या लूटा है, कितना लूटा है, तो कहता है कि मैंने जितना भी लूटा है, उसका आकलन तो नहीं किया है, लेकिन भारत से लाने के लिए पानी के मुझे 900 जहाज लगे, 900 शिप्स भरके, मैं सोना, चांदी, हीरा, जवारा कलकता से लूट कर लाया, तो फिर एक अंग्रेज पूछता है, इसका वैल्यू बताओ, तो कहता है, रफली 1000 मिलियन स्टर्लिंग पाउंज, एक अंग्रेज इतना लूट के ले गया, लंदन में उसने जमा कर लिया, तो ये तो अंग्रेज था जो विदेश से आया, और हिं है, तो इसलिए इन काले अंग्रेजों के खिलाफ ऐसी ही लड़ाई लड़नी पड़ेगी, जो गोरे अंग्रेजों के खिलाफ लड़नी पड़ी थी, इन काले अंग्रेजों को हिंदुस्तान से ऐसे ही भगाना पड़ेगा, जैसे कभी अंग्रेजों को भगाना पड़ा थ है टेक्सेशन का सारा सिस्टम अंग्रेजों का है एजुकेशन पूरा अंग्रेजों का है सिलेबस पूरा अंग्रेजों का है और तो और सबजेक्ट नहीं बदल पाए हम आजादी के साथ साल में एंत्रोपॉलजी अंग्रेज पढ़ाया करते थे गुलाम लोगों के अध्यान के लिए वो आज भी पढ़ाया जा रहा है इस देश में तो बहुत शर्म है हम सब को अपने आप पर और अफसोस है इसलिए हमें स्वधेशी की बात स्वावलमन की बात फिर कहनी पढ़ रही है आजादी के 62 साल में और एक अधूरी लड़ाई जो छूट गई 1947 पंद्र अगस्त में वो अधूरी लड़ाई को हमें पूरा करना है स्वतंत्रता हमें लानी है स्वराज की स्थापना हमें करनी है स्वधेशी को लाना है स्वराज और स्वधेशी को लाकर ऐसा एक तंत्र बनाना है जो सुजलाम सुफलाम भारत का प्रतीग बने ये बोलकर आप सभी का अभार बहुत देने वाज़ाए